गुड मॉर्निंग छात्रों, मैं आपका व्यावसायिक शिक्षक Deepak Singh और कक्षा ग्यारह के लिए यह सामान्य आधारित विषय का Important कुछ क्वेश्चंस हैं। और मैं मान के चलता हूँ कि छमाही परीक्षा एक तरह से आपकी दिसंबर में अक्सर होती ही रही है तो मैं उसकी एक प्रिपरेशन आपको दे रहा हूँ। तो इसके बारे में भी थोड़ा जान लें, तीन घंटे का समय रहता है जब बोर्ड में आप देंगे तो। सौ नंबर का पेपर होता है ये और पूर्णांक जो है सौ नंबर का और पाँच दस लाइनों में ही उत्तर देना होता है, दो नंबर, तीन नंबर के क्वेश्चंस रहते हैं और प्रत्येक पेज से नया उत्तर शुरू करें। ये लिखने का तरीका है, अंक प्रश्न के सामने रहते हैं, कुल बीस प्रश्न रहते हैं खंड क, ख में और अथवा कर उसमें अथवा भी रहते हैं और क, ख में आप जो है, आप क में आप पर्यावरण शिक्षा और ग्रामीण विकास पाएँगे और ख में उद्यमता का विकास रहेगा। और बड़े प्रश्न का अंक जो है तीन पेज में आप ज़रूर लिखिएगा। आइए क्वेश्चन देखते हैं, मैंने वीडियोज़ इस पर आपको दिए भी हैं और आप इसको कक्षा बारह के भी में भी है और ग्यारह में भी है, लगभग सेम ही है और लेकिन बस थोड़ा थोड़ा सा अंतर है और विशेष अंतर नहीं, लेकिन आप फिर भी आप लिख सकते हैं। जैसे पर्यावरण का अर्थ क्या है, क्या भगवान और प्रकार बताएँ, तो एक तो आपने बनाया है मानव निर्मित, एक भगवान ने बनाया है, दो ही तरह के पर्यावरण है हमारे पास। और इसका अर्थ वही है कि जो आपके आसपास चीज़ें हैं, छोटा सा आप घर का पर्यावरण ले लीजिए या प्राकृतिक ले लीजिए, जो आपने बनाया है और जो भगवान ने बनाया है, तो इसका बैलेंस रहना बहुत ज़रूरी। इसी को हम परिधन आवरण, ये परिधन, तो मैं उत्तर नहीं बता रहा आपको, मैं क्वेश्चन और वीडियो की तरफ मोटिवेट कर रहा हूँ कि आप उसको देखिए। लाइक सब्सक्राइब का कोई मतलब तो उसमें है नहीं, आप उसको सुन के व्यावसायिक शिक्षा के लिए ये है तो इसलिए इसमें कोई उसका कोई मतलब नहीं बनता। तो पर्यावरण अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और कमेंट्स में क्वेश्चन पूछ लें। पर्यावरण के संसाधन आपके पास जानते ही हैं, कोयला है और जो है लकड़ी भी है, तो बहुत सी चीज़ें हैं भगवान द्वारा दी गई हैं और कुछ तो आप बायोगैस से बना सकते हैं, तो पर्यावरण के संसाधन भी हैं, खनिज है, बहुत तमाम चीज़ें हैं। वन का महत्व देखिए, महत्व आवश्यकता में अंतर समझिए। महत्व मतलब उसकी वैल्यू क्या है, आवश्यकता मतलब उसकी जो ज़रूरत है। तो महत्व अलग चीज़ है, आवश्यकता अलग चीज़ है। तो जब भी पूछे तो थोड़ा समझ के लिखिएगा। और जनसंख्या विस्फोट क्या है, तो जनसंख्या विस्फोट आप जान ही रहे हैं, जिस तरह से जनसंख्या बढ़ रही है, ज़्यादा बढ़ जाएगी, ज़मीन कम हो जाएँगी, तो एक समय आएगा कि आदमी के पास बहुत ही कम ज़मीनें रहेंगी। तो जनसंख्या को, विस्फोट को रोकने और उसके सुझाव भी आपसे पूछ सकता है। उद्योगों का पर्यावरण पर क्या प्रभाव है? तो भाई उद्योग लगेंगे, चिमनी धुआँ देगी तो निश्चित रूप से जब अप्राकृतिक कोई काम होगा तो उस पर पर्यावरण पर प्रभाव तो पड़ेगा ही पड़ेगा। आधुनिक कृषि क्या है? वही रासायनिक खाद का प्रयोग कर रहे हैं आप, वही आधुनिक कृषि है। और कम भूमि में ज़्यादा पैदावार लेना ये जो है, इसको आप आधुनिक कृषि भी कहें या भूमि उपयोग भी कह सकते हैं कि भूमि का अच्छी तरह से उपयोग लेना करना वही भूमि का उपयोग है। और प्रदूषण को आप जानते हैं जल में भी और वायु में भी और आप हर जगह प्रदूषण ही है। और हम आर्थिक रूप से क्यों पिछड़े हैं, ये आठ नंबर क्वेश्चन कभी पूछता है। तो आर्थिक रूप से पिछड़ापन होने का कारण वही है कि अशिक्षा अशिक्षा जो है हमें भारत एक धनी देश है, हम लोग और पर लोग निर्धन हैं। कभी कभी इस पर भी टिप्पणी पूछता है तो अथवा करके तो ये भी एक वही चीज़ है कि शिक्षा की कमी से और संसाधनों की थोड़ी कमी से ये थोड़ा सा ऐसा है। और ग्रामीण कूड़े कचरे के प्रबंध पर प्रकाश डाल दीजिए तो आप जानते ही हैं, बायो आप गाँव में गोबर से बिजली बना लेते हैं और अपना चूल्हा भी जला सकते हैं। हरित क्रांति क्या है तो ये नहरों का जाल है, ये भी इसमें आ जाता है। एक इसमें आता है चिपको आंदोलन कौन है, तो सुंदरलाल बहुगुणा ने इसको नारा दिया था चिपको आंदोलन। और मेधा पाटेकर जो है पेड़ के ऊपर लिपट गई थी और जिससे कि पेड़ वन ना कटे, तो वन का महत्व ये चिपको आंदोलन से आता है। तो हरित क्रांति नहर से और चिपको आंदोलन आपका वन से जुड़ा हुआ है, ये अक्सर पूछ लेता है। आते हैं उद्यमता का विकास में हम देखें तो व्यवसाय से उद्यमता का महत्व बताएँ तो उद्यमता मतलब कि आपके अंदर की क्षमता को बढ़ाना, उसका विकास करना। अगर वो विकसित है तो वो जॉब में हो या व्यवसाय में हो, तो व्यवसाय में उसका महत्व निश्चित रूप से रहेगा। उत्पाद का अर्थ बताएँ, कोई भी उत्पाद आप बनाते हैं या तो उसका, उसकी गुणवत्ता से लेके सारी चीज़ें उसके अंदर रहें। ये वीडियो भी आपको दिया है। जोखिम क्या है तो जोखिम भाई दुकान आपने खोला आज आ सकता है दुकान, ग्राहक कल नहीं भी आ सकता है, तो थोड़ा बहुत जोखिम रहता ही है हर व्यवसाय के अंदर। परियोजना क्या है, प्रोजेक्ट क्या है, इसके प्रमुख अंग क्या है, इस पर भी मैं चर्चा कर चुका हूँ। क्लास बारह में भी है, ग्यारह में भी है। स्वाट क्या है तो स्वाट वही स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट, मतलब कि थोड़ा सा ताकत भी होनी चाहिए किसी धंधे के लिए, थोड़ी कमजोरियाँ भी अपनी जाननी चाहिए, अपॉर्चुनिटी अवसरों का हमेशा खोजना चाहिए, जैसे कोरोना में अवसर मिला लोगों को, और थ्रेट डर भी थोड़ा रहना चाहिए कि आ, हम चल सकते हैं या नहीं चल सकते। तो विपणन और विक्रय में क्या अंतर है? देखिए, मार्केटिंग और बेचना, सेलिंग, दोनों अलग चीज़ हैं। मार्केटिंग जो होती है, जैसे आप दवा का व्यवसाय देखते होंगे, लोग मार्केटिंग कराती हैं, सिप्ला, केडला, ये सब होती हैं। और विक्रय क्या है? आप सब्जी खरीद के ले आए मंडी से, रोड पर रखे बेच दिए, that is the विक्रय। भी प्लान क्या है? तो प्लान क्या है, कोई भी चीज़ आप बनाना चाहेंगे तो पहले उस पर मंथन करेंगे, सोचेंगे, विचारेंगे, तो वो इस क्रिया प्रक्रिया को आप प्लान कह लेंगे। प्रोजेक्ट रिपोर्ट क्या है? तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट आप बनाएंगे, बैंक को देंगे कि नहीं साहब हम एक अगरबत्ती बनाना चाहते हैं या पेपर पिन बनाना चाहते हैं, तो इतने आदमी रखेंगे, तो उसके कई चरण हैं। इस चीज़ को भी मैं क्लास बारह में भी दे चुका हूँ, क्लास बारह में ग्यारह में भी आपके लिए एक तरह से ये छमाही का है छात्रों। और इस क्वेश्चंस को मैं आपको उसमें भी डाल देता हूँ। और इसमें दो क्वेश्चन और रह जाते हैं कि कुटीर उद्योग के महत्व एवं आवश्यकता क्या है, इस पर भी प्रकाश डालें। जानते ही हैं आप, गांव में जो है कुल्हड़ बनाना भी एक कुटीर उद्योग है आपका, और वो डलिया भी सब कुटीर उद्योग है। नव प्रवर्तन से आप क्या समझते हैं? नई खोज से, तो नई खोज आप जो आप आप ही करते हैं, किसान में नए नए बीज आते हैं, तो नव प्रवर्तन ग्रामीणों को, छात्रों को मतलब हमेशा इनोवेटिव रहना चाहिए कुछ नया करने के लिए। बाज़ार सर्वेक्षण मतलब कोई भी चीज़ आप मैन्युफैक्चरिंग या बेचना चाह रहे हैं तो बाज़ार का पहले देख लें कि भाई बिक्री क्या है। आजकल ऑक्सीजन सिलेंडर का बहुत लोग प्रोजेक्ट लेके घूम रहे हैं, तो पहले उसका बाज़ार देख लें। और सफल उद्यमी के पांच गुण बताइए, तो ये तो क्लास में कई बार हो चुका है, बोर्ड पे भी लिखा हुआ है। पांच गुण आप जानते ही हैं कि एक सफल उद्यमी पांच गुण से कैसे क्या हो सकते हैं। तो इन चीज़ों को आपको मैं क्लास ग्यारह के छात्रों को ये वीडियो है। और ज़्यादा क्या, कोरोना से थोड़ा सा अभी बचें और अपना मास्क लगाना ज़रूरी भी है, क्योंकि गाज़ीपुर में तो राख भी उड़ती है, धूल भी उड़ती है, और ये 26 माइक्रान सोचिए कि इससे कम रहे हैं कि नीचे की हैं, राख तो 26 माइक्रान से नीचे की है। तो इस तरह से कई चीज़ें हैं, तो मुंह पे मास्क लगाने से कोई दिक्कत नहीं है आपको, और सर पे टोपी भी लगाए तो और अच्छी बात है। सूर्य से सूर्य की उपासना सवेरे पाँच बजे तक बहुत अच्छी है, छः बजे तक, और छः बजे मैक्सिमम, और शाम को आप पाँच बजे के अस्त होते समय प्रतिदिन करें, और उनका वो किरणें आपके लिए बहुत ही उपयोगी हैं। कपड़ा ना पहने तो और ही अच्छा है, तो इस समय में थोड़ा कम कपड़ा पहन के और पूरा उनका लें। और और आगे ज्ञान की बातें होंगी छात्रों, और विशेष रूप से एनसीसी में इस हफ़्ते में एनसीसी का भी रिजल्ट्स आने चाहिए। जहाँ तक उम्मीद लग रही है कि आ, मेरी बात वार्ता हुई है एनसीसी के रिजल्ट्स की भी, तो वो आने चाहिए आपके लिए, और दस तारीख के अंदर आने चाहिए। मेरा अपना एक अनुमान है, जबकि मैं कोई एनसीसी का टीचर या इससे रिलेटेड मेरा कोई संबंध नहीं है, लेकिन चूँकि क्लास में क्लास बारह में भी लड़के हैं तो उससे थोड़ा सा हल्का फुल्का नॉलेज रहती है। तो मेनी मेनी thanks छात्रों, और गलतियों के लिए मैं माफ़ी मांगूँगा, और कुछ वीडियोस में कुछ वर्ड्स गलत हो सकते हैं तो आप उसको अपने तरफ से सही समझ के निगेटिव ना लें, पॉजिटिव हमेशा ज़िंदगी में पॉजिटिव रहें, पॉजिटिव रहेंगे तभी आपको सफलता भी मिलेगी। Many many thanks.